हेलो मेरे प्यारे बच्चों आशा करतों आप लोग सब बढ़िया होंगी तो इस विडियो में हम लोग ICSC Physics Marking Scheme डिसकस करने वाले हैं for the session 2022-2023 जो बच्चे 2023 में appear होंगे एक्जाम के लिए तो approximate marks देखें हैं हम लोग chapter wise तो पहला जो टॉपिक है हमारा वह पहला तीन चैप्टर मिला के हमें बोल रहे हैं force, work, power, energy plus simple machine यह तीन चैप्टर मिला के जो total marks है वह है 24 तो अराव 24 marks के question आपको यहां से पूछे जाएंगे second है आपका light पड़ा ही important है because यहां से maximum question पूछा जाएगा 26 marks के ठीक है next है आपका sound ठीक है sound से आपको 11 marks पूछे जाएंगे फिर है number 4 electricity electricity numerical से यहां पर बहुत वारा ठीक है circuit diagram वहां पर आपका 13 marks से पूछे जाएंगे next आता है हमारा electromagnetism electromagnetism तो यह बड़ा ही important chapter है यहां से आपका 8 number गाएगा अलाकि जाधा कूछ नहीं रहा है यहां से पर chapter wise यह बहुत important है बहुत कुछ सीखने मिलता है यहां पर eat मेरा favorite chapter ठीक है numericals यहां से देते हैंगे 10 marks last radio activity radio activity now इस chapter से आपके आएंगे 8 marks यह है आपका marks distribution for physics approximate इसी के आसपास आएगा तो दो सबसे important topic जो है वह आपके यह है लाइट तो देख लो 26 marks का है पढ़ा important है क्यों कोई की सवाल यहां से चुटे सबको मेरे तरब से wishes मन लगा के पढ़ो और December में आपका सिर्फस complete हो जाना चाहिए December is a time for revision आप जितना revise कर पा और मैं बता रहा हूं आपको अगर अच्छा करना है तो तो concise physics solve कर लो 10 years solve कर लो और एक मार्केट में बहुत सारे test paper है साधिस्त अल्मूस्स अभी एकी टाइप के अच्छे रही हो है और कोई एक test paper खरीद लो जिसमें unsolved होते है 10-12 question paper उनको solve कर लो अगर ये तीन चीज़ आप कर चुके हो या करोगी तो आपका physics paper बहुत अच्छा जाएगा देकि पेपर ना application based होता है उस हमाना चला गया define force, define one newton मैं ऐसे question बहुत कम देते हैं ठीक है चल अबरीबड़ी best of luck और अगर वीडियो आया कर लाइट लाइट शेयर असा है जरू करें